Hello friends, welcome back to our channel. मुझे पता है आप में से कई लोग चाहते हैं कि मैं पर डे वीडियोस अपलोड करूं, साथ ही साथ मैं एक दिन में 5 से 6 वीडियोस अपलोड करूं। बट मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि मुझे एक्सरसाइज के साथ साथ एमकॉम की स्टडीज और अपनी जॉब पर भी फोकस करना पड़ता है, जिसमें मेरा पूरा दिन निकल जाता है। इसके अलावा घर के भी काफी सारे छोटे मोटे काम हो जाते हैं, जिसकी वजह से मेरे पास वीडियो बनाने के लिए जो फ्री टाइम होता है वो कभी कभी नहीं बचता है और कभी कभी बहुत कम बचता है। तो I hope कि आप लोग अब मेरी बात थोड़ी सी समझ गए होंगे कि मैं पर डे वीडियोस अपलोड क्यों नहीं कर पाता हूँ। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि वुजो ने जी ग्वांगपिंग के साथ साथ जी लिन नुआन को भी मैच में हरा दिया था, जिसके बाद वो शीशन के एंसेस्ट्रल रेजिडेंस की तरफ चला जाता है, जहां जाकर वो शीशन की सारी बातें सुन लेता है। जिसके बाद वो गुस्सा होते हुए उसे एक जोरदार किक मारता है, जिससे शीशन पीछे जा गिरता है। जिसके बाद वुजो उसके पास जाता है और फिर गुस्से में कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करो। तुम शायद भूल चुके हो कि जी ग्वांगपिंग की बैट के मुताबिक अब ये रेजिडेंस मेरा हो चुका है, क्योंकि मैंने जी ग्वांगपिंग को मैच में हरा दिया है। जिस पर शीशन वुजो से कहता है कि वुजो तुम ज्यादा हवा में मत उड़ो, हमारी बैट में मेरे इस रेजिडेंस के किसी भी आइटम को इंक्लूड नहीं किया गया था। जिस पर वुजो जवाब देता है कि हाँ मुझे पता है, पहले मैं यही करने वाला था, बट अब नहीं, तुमने मेरे रेजिडेंस को और मेरी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की है, इसलिए अब ये सब कुछ मेरा हुआ और अब मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगा। और अगर तुमने मुझसे फाइट करने की भी कोशिश की तो मैं तुम्हें बिना कुछ सोचे समझे और बिना किसी रहम के ही जान से मार दूंगा। अब वुजो की ये बात सुनकर शीशन का एक सर्वेंट घबराने लगता है और वहां से भागने लगता है, क्योंकि वो जानता है कि वुजो के सामने वो लोग कुछ भी नहीं है, इसलिए वो वहां से भागने की कोशिश करता है। बट तभी वहां पर शीशन की एक बहुत बड़ी आर्मी आ जाती है, जो कि वुजो को चारों तरफ से घेर लेती है। तभी एक सिपाही वुजो को अपने हथियार डालकर सरेंडर करने के लिए कह देता है, क्योंकि वो लोग कई सारे थे और वुजो अकेला था। जिसके बाद शीशन भी खड़ा होते हुए वुजो से कहता है कि वुजो तुम्हें क्या लगा कि जब से तुमने मुझ पर लास्ट टाइम अटैक किया था तब से बस मैं ऐसे ही बैठा रहा? नहीं, मैंने कई सारे अपने मार्शल आर्टिस्ट को रिक्रूट किया और उनके सामने अब तुम कुछ भी नहीं हो, क्योंकि तुम चाहे कितने ही पावरफुल हो, इतने सारे लोगों से तुम फिर भी नहीं लड़ पाओगे। जिस पर वुजो मुस्कुराते हुए पूछता है कि क्या यही तुम्हारा प्लान है? जिस पर शीशन हंसते हुए कह देता है कि हाँ, ये तो बस बड़े से आइसबर्ग का छोटा सा हिस्सा है। अब क्योंकि तुम जी ग्वांगपिंग और जी लिन नुआन से फाइट करके पूरी तरीके से एग्जॉस्ट हो चुके हो, तो मैं तुम्हें जिंदा पकड़ सकता हूँ और आज मैं तुम्हें जिंदा पकड़कर जी फैमिली के हवाले कर दूंगा, जिसकी वजह से वो मुझे काफी अच्छा रिवॉर्ड देंगे। अब शीशन उसे पका रहा था, इसलिए वुजो उसे जोरदार पंच मारता है और कहता है कि तुम बहुत ज्यादा सपने देखने लगे हो, तुम्हें पता भी है कि तुम किस सिचुएशन में फंस चुके हो, तुम्हें क्या लगा इन जैसे बच्चों के साथ तुम मुझे पकड़ पाओगे? और फिर उसे बहुत मारता है। अब शीशन को वुजो से मार खाता देख वहां खड़े सैनिक घबराने लगते हैं। तभी शीशन उन लोगों से उसकी हेल्प करने के कहता है और उसे रेस्क्यू करने के लिए कहता है, जिस पर उसके सैनिक भी वुजो पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। बट हम देखते हैं कि वुजो इन सबसे फाइट करने के लिए पहले ही रेडी था, इसीलिए वो शीशन को ही उठाकर इन लोगों पर फेंकने लगता है और फिर शीशन की टांग पकड़ते हुए इसे चारों तरफ गोल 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 घुमाने लगता है, जिससे कि वहां खड़े सैनिकों में जब ये लगता है जाकर तो बेचारे सैनिक भी हिल नहीं पाते हैं और वो कुछ समझ पाए उससे पहले ही वुजो शीशन के जरिए उन्हें बहुत मारता है। वो कभी किसी के चेहरे पर उसे फेंक कर मारता है तो कभी उसके पेट पर, तो कभी ऐसे फेंकता है कि शीशन जाकर दूसरे सैनिक को ही किस कर लेता है। जिसके कुछ देर बाद हमें सीन दिखाया जाता है जहां शीशन वूजो को एंट्रेंस की की हैंडओवर कर रहा होता है और कह रहा होता है यंग मास्टर इसे ले लीजिए और हमें माफ कर दीजिए। जिस पर वूजो उसकी को ले लेता है और कहता है कि तुम अगर ये मुझे पहले ही दे देते तो मुझे इतना एफर्ट नहीं करना पड़ता, क्यों, सही कहा ना मैंने? जिस पर शीशन भी ही ही करते हुए कहता है हाँ हाँ यंग मास्टर आप सही कह रहे हैं, आप सही कह रहे हैं। जिसके बाद वूजो उन सभी को वहां से जाने के लिए कह देता है क्योंकि अब उन लोगों का यहाँ कोई काम नहीं था। जिस पर शीशन अपने लोगों को लेकर वहां से जाने लगता है। तो वहीं वूजो सोचता है कि चलो देखते हैं कि इस मेंशन में क्या चीज अच्छी है। अब ये सुनकर शीशन मुस्कुराते हुए सोचने लगता है कि अच्छा इस जगह कुछ अच्छा भी हो सकता है, मैंने यहाँ के सभी आइटम्स को पहले ही दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया है, यहाँ के सारे ट्रेजर्स मैंने पहले ही दूसरी लोकेशन पर शिफ्ट कर दिए हैं। अब ये तो बिल्कुल एक एम्प्टी शेल की तरह है, यहाँ तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा वूजो। अभी शीशन ये सब सोचकर खुश हो ही रहा होता है कि तभी पीछे से कोई कहता है कि हमारा ट्रेजर पहले ही दूसरी जगह पर शिफ्ट किया जा चुका है और she residence किसी खाली शेल से कम नहीं है, यहाँ पर कोई ट्रेजर नहीं है। अब ये सुनकर वो दोनों एक साथ पीछे मुड़कर देखते हैं और फिर शीशन पीछे मुड़ते हुए कहता है कि ये बकवास कौन कर रहा है। हम देखते हैं कि ये एक लड़की होती है जिसका नाम शीमी होता है और वो वूजो से कहती है यंग मास्टर जू मैं आपको बता सकती हूँ कि एंसेस्टर रेजिडेंस का सारा का सारा ट्रेजर कहाँ पर रखा हुआ है, बट उससे पहले आपको मुझसे एक प्रॉमिस करना होगा। अब ये देखकर शीशन उस पर गुस्सा करने लगता है और कहने लगता है कि शीमी ये तुम क्या कर रही हो, तुम्हारी पोल क्यों खोल रही हो? जिस पर वूजो उसे तिरछी नजर से देखता है। अब ये देखकर शीशन घबरा जाता है और फिर चुपचाप हो जाता है। जिसके बाद वूजो शीमी से पूछता है कि तुम्हें मुझसे क्या चाहिए, जिस पर शीमी कहने लगती है कि यंग मास्टर जू मैं आपसे चाहती हूँ कि आप शीमी को जान से मार दें। अब ये सुनकर बेचारा शीमी और वहां खड़े सभी लोग परेशान होने लगते हैं और कहने लगते हैं कि ये क्या कर रही है, ये तो हमारे बैक्टीरिया को मरवाना देना चाहती है। जिसके बाद शीशन सोचने लगता है कि आखिर शीमी को उसकी सीक्रेट लोकेशन के बारे में कैसे पता लग गया। जिसके बाद वो सोचता है कि अब चाहे कुछ भी हो जाए वो शीमी को उस लोकेशन को रिवील किसी के सामने नहीं करने देगा, इसीलिए वो शीमी को मारने के लिए उस पर अटैक कर देता है। बट हम देखते हैं कि जैसे ही वो उस पर अटैक करता है वैसे ही वूजो उसका हाथ पकड़कर उसे वहीं रोक लेता है और फिर उसे रोकते हुए उस पर अपनी पावर का यूज करने लगता है। इसके बाद वूजो उससे कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत हो गई कि तुम मेरे सामने ही मेरे रेजिडेंस में शीमी पर अटैक कर रहे हो। जिसके बाद वो उसे एक जोरदार किक मारता है जिससे शीशैंग पीछे की दीवार में जा लगता है और वो इंजर्ड हो जाता है। जिसके बाद शीमी वूजो को उसकी जान बचाने के लिए thank you कहती है, जिस पर वूजो उसे कहता है कि अब तुम मेरे सवालों का सीधे सीधे जवाब देना और कहता है कि ये बताओ शीमी शीशैंग तुम्हारा फादर है ना, फिर भी तुमने ऐसी विश क्यों मांगी? जिस पर अब शीमी बताना शुरू करती है कि शीशैंग उसके फादर कहलाने के बिल्कुल भी लायक नहीं है, क्योंकि उसने कभी भी उसको अपनी बेटी की तरह ट्रीट नहीं किया। उसके लिए वो सिर्फ एक टूल की तरह थी और वो उसकी आंखों में उसकी कीमत बिल्कुल एक स्वाइन से भी बहुत कम थी। स्वाइन एक तरीके की गाली होती है जो कि सुअर या इंसान में सबसे नीचे के लोगों को कहा जाता है। ये सुनकर शीशन चिल्लाते हुए कहने लगता है कि तुम धोखेबाज हो, मैंने तुम्हें कब गलत तरीके से ट्रीट किया, मैंने तुम्हें हर चीज प्रोवाइड कराई जिसकी तुमने डिमांड की, और कहता है कि तुम एक नंबर की धोखेबाज हो। अब ये सुनकर शीमी उससे कहने लगती है कि तुम मेरे फादर कहलाने के बिल्कुल भी लायक नहीं हो। और बताना शुरू करती है कि जब एक दिन मेरी माँ को ली वांगफेंग और माओ जैन की तरफ से ह्यूमिलेट किया गया और उन्हें अब्यूज किया गया, तब मेरे फादर उन्हीं का साथ दे रहे थे और उन्होंने एक भी शब्द नहीं कहा, जिसके बाद मेरी माँ ने आत्महत्या कर ली। और फिर बताती है कि यही नहीं, जी वांगपिंग ने भी मेरे साथ बार बार गलत किया और मुझे बार बार मोलेस्ट किया और इन्होंने मेरी हेल्प भी नहीं की, बल्कि इन्होंने तो उसके सामने एक ओपनिंग ही खड़ी कर दी, यानी कि वो जब चाहे तब आता और उसे मोलेस्ट करता था। और कहती है कि तुम तो इंसान के नाम पे ही दबाओ, तुमने अपने बेनिफिट्स के लिए अपनी फैमिली को ही बिट्रे कर दिया, तुम तो एक जानवर हो। मैं तुम्हें हर उस प्रॉब्लम से सफर करता हुआ देखना चाहती हूँ जिससे मैं और मेरी माँ गुजरे थे। और कहती है कि तुम्हारी मरने के बाद ही मेरी माँ को, जो कि हेवन में है, उनकी आत्मा को शांति मिल पाएगी। अब चूंकि शीमी शीशन की पूरी रेपुटेशन ही डिस्ट्रॉय कर रही थी, इसीलिए शीशन उसे अब और ज्यादा बोलने नहीं दे सकता था, क्योंकि उसकी पैट्रिया की रेपुटेशन पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होने लगी थी, इसीलिए वो उसे मारने के लिए उस पर अटैक कर देता है। ये देखकर शीमी वूजो से उसे बचाने के लिए कहती है, जिस पर वूजो भी उसे बचाने के लिए शीशन पर अटैक कर देता है और फिर उसे एक जोरदार पंच मारता है, जिससे इतना ज्यादा इंपैक्ट होता है कि शीशन पीछे जाकर दीवार तोड़ते हुए बाहर जा गिरता है और 3-4 दीवारें तोड़ देता है। ये देखकर वहां खड़े सभी सैनिक हैरान रह जाते हैं कि वूजो में अब भी इतनी ज्यादा पावर है कि वो शीशन को फिर से नॉकआउट कर सकता है और उसकी ये हालत कर सकता है। इसके बाद हम शीशन को देखते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो चुका होता है और बहुत बुरी तरीके से खांस रहा होता है और उसे ब्लीडिंग भी हो रही होती है। और वो सोच रहा होता है कि वूजो इतना ज्यादा पावरफुल है कि वो इतनी फाइट के बावजूद भी मुझे हरा पा रहा है। तभी उसके पास उसकी बेटी शीमी आ जाती है, जिसे देखकर शीशन उसे वही स्वाइन वाली गाली देते हुए कहता है कि तुम यहाँ क्या करने आई हो, जिस पर शीमी कहती है कि मुझे लगा था कि मैं अपनी पूरी जिंदगी में तुमसे रिवेंज नहीं ले पाऊंगी, बट फॉर्चुनेटली तुमने यंग मास्टर जू को इतना प्रोवोक किया कि आज वो मौका मेरे हाथ लग चुका है। जिस पर शीशन उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, बट उसके अंदर अपनी जान नहीं थी, इसलिए शीमी उसके ऊपर एक लात मारती है और फिर उसे जान से मार देती है। जिसके बाद अब वो आसमान की तरफ देखते हुए कहती है कि मदर, मैंने तुम्हारा रिवेंज ले लिया है और मैंने तुम्हें अब इंसाफ भी दिला दिया है। जिसके बाद वूजो उसके पास जाते हुए उससे कहता है कि मैंने तुम्हारी सारी रिक्वेस्ट को पूरा कर दिया है, जैसे कि हमारे बीच डील हुआ था, तो अब तुम्हारी बारी है। जिस पर शीमी उसकी हेल्प करने के लिए उसे thank you कहती है और फिर कहती है कि अब आप मेरे साथ आइए, और फिर वो उसे अपने साथ ले जाने लगती है। जिस पर वूजो उसकी तरफ देखते हुए सोचने लगता है कि वाह, अब तो मैं बहुत जल्दी बहुत ज्यादा अमीर होने वाला हूँ। जिसके बाद वो अपने मन में सोचने लगता है, वाह, इतना सारा पैसा, इतने सारे गोल्ड कॉइन्स, इतना प्रॉपर्टी, मैं तो बहुत ज्यादा अमीर हो जाऊंगा। और इसी के साथ ये सीन यही कट हो जाता है। जिसके बाद हमें she family के सीक्रेट वॉल्ट की तरफ दिखाया जाता है, जहां काफी सारा सोना, जेवर और बहुत सारा खजाना रखा होता है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है, क्योंकि यहाँ पर 1000 से भी ज्यादा गोल्ड कॉइन्स और टेल्स थे, जिसे देखकर वो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा था और कह रहा था कि फाइनली मेरे पास अब इतना सारा खजाना है कि मैं अपनी कल्टीवेशन को पूरा कर सकता हूँ। जिसे देखकर शीमी सोचने लगती है कि आखिर ये यंग मास्टर जू कर क्या रहे हैं। इसके बाद वो अपने मन में सोचने लगती है कहीं ये इसलिए तो नहीं क्योंकि हमारे ज़्यादातर ट्रेजर को जी फैमिली को दे दिया गया है, इसलिए वो थोड़ा परेशान होते हुए सोचने लगती है कि अब वो क्या करे, अगर यंग मास्टर जू नाराज हो गए तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। इसलिए अब उसके पास कोई रास्ता नहीं दिखता उसे, तो वो अपने कपड़े उतारने लगती है और कहने लगती है कि यंग मास्टर जू, अगर आप अब भी सेटिस्फाई नहीं है तो मैं आपके लिए कुछ कर सकती हूँ। जिस पर वूजो जैसी उसकी तरफ देखता है तो वो देखता है कि शीमी उसके सामने कपड़े उतार रही है और वो उससे कह रही है कि अगर आप अभी खुश नहीं हुए हैं तो आप मेरे साथ जो चाहे वो कर सकते हैं। अब उसके इतने खूबसूरत से शरीर को देखकर वूजो परेशान हो जाता है और उसकी नाक से ब्लीडिंग होने लगती है क्योंकि वो इसे बिल्कुल भी रजिस्ट नहीं कर पा रहा था। इसीलिए आखिरकार उसके मुंह से ये निकल ही जाता है कि यार इस दुनिया की सभी लड़कियां इतनी ओपन माइंडेड हैं कि जब भी यहाँ कुछ भी गलत होता है तो यहाँ की लड़कियां सबसे पहले अपने कपड़े उतारना शुरू कर देती हैं। और ये कहते हुए ये सीन यहीं खत्म हो जाता है और साथ ही साथ ये एपिसोड भी यहीं खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.